ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। बढ़ते हैं खबरों की तरफ। बुलंदशहर में हुए बवाल में एक छात्र को भी गोली लगी थी, जिसको इलाज के लिए मेरठ भेजा गया था, जहां डॉक्टरों ने उसको मृत घोषित कर दिया। बताया जा रहा है कि युवक बीए सेकेंड ईयर का छात्र था और बीजेपी का कार्यकर्ता भी था। परिजनों के मुताबिक युवक अपने घर से बस स्टैंड अपने दोस्त को छोड़ने जा रहा था, जहां पहले से ही बवाल चल रहा था। परिजनों ने आरोप लगाया कि किसी पुलिसकर्मी ने सुमित को गोली मार दी और वो घायल हो गया, जिसके बाद मेरठ लाते समय उसकी रास्ते में मौत हो गई। युवक के शव को आनंद हॉस्पिटल के मॉर्चुरी में रखा गया है। वहीं हॉस्पिटल पहुंचे बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी का कहना है कि मॉर्चुरी में ताला लगाकर एसएचओ मेडिकल सतीश चंद चाबी अपने साथ ले गए, जो कि गलत है। वहीं लक्ष्मीकांत वाजपेयी ने बुलंदशहर में हुए बवाल को दूसरे जिले का बताकर मामले पर कुछ भी कहने से इनकार कर दिया।
बुलंदशहर में हुए बवाल के बाद एक युवक की मौत हो गई और वो वो जो युवक है वो भाजपा का कार्यकर्ता है। युवक को मेरठ के मोर्चरी में अभी रखा गया है। मेरे साथ बातचीत करने के लिए खुद मौजूद है पूर्व प्रदेश अध्यक्ष डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी, उनसे बात करना चाहूंगा। डॉक्टर साहब, जो सरकार है भाजपा कानून व्यवस्था की बात करती है, लेकिन जो बुलंदशहर में इस तरह की जो कानून व्यवस्था की धज्जियां उड़ाई गई है, क्या कहेंगे आप?
अचानक घटनाक्रम घटा है। बुलंदशहर की पुलिस वैसे भी एक समाज का एक धार्मिक कार्यक्रम था, उसकी व्यवस्था में थी, लेकिन वहां घटना घटी, हमें जानकारी कुछ नहीं, उसके बारे में कोई टिप्पणी नहीं करूंगा। टिप्पणी केवल इतनी कि यहाँ पर एक घायल को लाया गया, जो यहाँ लाते समय ही रास्ते में ब्रॉड डेड बता रहे हैं अस्पताल का प्रबंधन। उसकी बॉडी को भी अस्पताल की मॉर्चरी में रखा गया, कोई आपत्ति इसमें नहीं है क्योंकि प्रशासनिक दृष्टि से व्यवस्था करनी पड़ती है, <clears throat> लेकिन उसकी चाबी अस्पताल प्रबंधन में नहीं है। अगर कल को अस्पताल में किसी और मरीज की डेथ हो जाए और वार्ड से हटा के उसकी बॉडी को कहीं रखना हो तो अस्पताल कहाँ रखेगा? वो चाबी ले जाने की प्रक्रिया गलत है, बाकी जो व्यवस्था की वो ठीक है।
अच्छा अध्यक्ष जी, 2019 के चुनाव से पहले इतना बड़ा बवाल होना, तो क्या लगता है किसकी साजिश के पीछे हो सकते है, कौन, क्या कारण है इसका?
2000 मेरा क्या कहना, घटनाक्रम दूसरे जनपद का, उससे मेरी कोई जानकारी नहीं, उस पर कोई टिप्पणी मेरा करना उचित नहीं है और चुनाव से जोड़ के देखना तो और भी उचित नहीं है।
अरे तो ये ये हमारे साथ थे डॉक्टर लक्ष्मीकांत वाजपेयी जी, जिनका साफ कहना है कि घटना दूसरे जिले की है जिसमें एक युवक की मौत हुई है जिसको मेरठ के मोर्चरी में रखा गया है। अगर बात 2019 के चुनाव से करें तो उसको जोड़ना उचित नहीं है। मेरठ से सागर के साथ लोकेश टंडन, LiveToday.